तो गाइस अमने करी 90 days short challenge एंड जिससे हमें कुछ हैसा result मिला ओए तुम गलती कर रहे हो, result पहले दिखाना नहीं होता, last में होता है ओव सोरी सोरी, cut करती नहीं cut कर देना प्लीज इसे तो गाइस अमने करी अपनी channel पे 90 days short challenge एंड इससे जो हमें result and experience मिला इसा मैं अब लोगों के साथ आगे चल कर शेयर करने वाला हूँ तो इसके लिए वीडियो का कोई साभी पार्ट मिस करने की गलती मत करना क्योंकि मैं बार बार ऐसे experiment करने वाला नहीं हूँ तो चलिए वीडियो का start करते है तो सबसे पहले मैंने mind बनाया थे कि 90 दिनों तक मैं short upload करूंगा consistently लेकिन फिर मैंने सोचा कि upload करूं भी तो करूं किया लेकिन देन अचानक से मेरे शेयतानी दिमाग की किचन में एक idea पाग गया कि मैं अपने short channel पे different चीज़ें ट्राई करूंगा तो उन सबसे मुझे क्या result मिला तो चलिए देखते हैं आई ये देखते हैं मलारत day one so इसके बाद day one में मैंने एक short upload किया जिस पर पता है कितनी views आगे 89 and I was like ब्रो मैं तो YouTube का guard हूँ सिर्फ views मुझे ही आते हैं और किसी को नहीं तुमारे जैसे लोग इस देश के लिए श्राप है day two अब day two पे हमने और आड़ वर करके एक और शाट बनाए जिस पर 161 views आ गए कोई बात नहीं पहले से तो ज़्याद है अब इस मरतबा views और वाश्टेमार दोनों के arrow उपर के जानिब ते तो इससे मुझे एक एडिया मिल गया कि आपसे मैं पूच्टी डालूँगा तो इसके बाद इवनिंग तक मैंने एक और पूच्टी डाल दी और इस पर मुझे काफी तगडिर रिस्पोंस मिली इस पर मुझे पहले दिन 1200 views मिल गये अब ये मैं अपने opinion बता अब इससे मुझे एक और एडिया भी मिल गया कि शॉट वीडियो के length को जितना भी कम रखेंगे उससे हमें उतना ज़्यादा views मिलेंगे और ओडियंस retention उतना ही बढ़ेगा तो चली आपसे सेम strategy अपनाते हैं तो ये हमारे शॉट चैलेंज का तीसरा तिन जिस पर मैंने शॉट अपलोड की और मुझे 361 views मिल गए तो इससे अब लोग देख सकते हैं कि शॉट का एरो 6 गंटे के बाद एक दम से उपर किजान बगया है तो इससे मेरे शैतानी दिमाग की किशन में एक और एडिया पग गया कि जब कभी भी मैं भी शाम की टैम वीडियो अपलोड करूंगा तो इसे 6 से 7 गंटे बाद ही वाइरल होंगे तो शाम को अपलोड करने के बाद एरात के 1 या 2 बजे वाइरल होंगे तो इससे 1 या 2 बजे हमें एकटिव सबस्क्राइबर मिलेंगे नहीं तब इसके बाद मेरे वीडियो 1000 या 2000 पर जाकर रुख जाती है तो इसके लिए मैं नेक्स वीडियो में करूंगा क्या कि एक से दो बजे की तरमया मैं वीडियो को अप्लोड करूंगा तो अब हमारे चैनल के सैकेंड वी कंप्लीट हो गया इसमें मैंने डिफरेंट चीज़ें ट्राही की मैंने वीडियो अप्लोड करने का टाइम चेंज किया इनके टेग्स टैटल में एक्सपिरिमेंट की तो इसके बाद मैंने वीडियो अप्लोड की इस पर 6000 व्यूज आ गए और इसमें हमारी ओडियंस रिटेंशन 95 परसंट थी लेकिन फिर भी एरो डाउन शो हो रहा था इसके बाद मैंने इस चैनल पे बहुत सरे शॉर्स अप्लोड के जिस पे मुझे 1000, 2000, 3000, 1200 कुछ ऐसे व्यूज मिले एंड इसके बाद एक मन्त कंप्लीट होने के बाद मैंने इस चैनल को छोड़ देया एंड देंप इट 13 जोलाई का दिन था एंड मैंने सोचा कि क्यों ने इस चैनल पर लॉंग वीडियो ट्राई करूँ आड़ वाद तो मैंने बहुत किये इस चैनल पे तो चैनल इस पर लॉंग वीडियो ट्राई कर लेती हैं तो लॉंग अफ़लोड करने से पहले मेरे पास एक शर्ट वीडियो थी जो मैने पहले हाइड़िट की थी लेकिन मैने अपलोड नहीं किया था तो मैंने सोचा कि इस उपलोड करूँगा तो इसके बाद शाम तक मैं अपने लॉंग वीडियो को एडिट करके अपलोड करूँगा तो मैंने शॉट वीडियो को अपलोड किया एंड याद रखना अमारे 90 डेल शॉट चैलेंज से अभी भी एक महीना पाकी था एंड शाम की टैम मैंने इसको अपलोड किया तब उस टैम मेरे सारे शॉट वीडियो को लगा ता कि चैनल मर चुका है पर मेरे लास्ट वीडियो ने का तो इसके बाद मैंने उस लास्ट 30 डेज में किया किया एंड मेरे उस वीडियो बे इस टैम कितनी व्यूज है एंड मैंने अपने 90 days short challenge पर अपना channel montage करवा कि दिखा दिया कि नहीं इसके लिए गर इस वीडियो पे ठेट सो like आते हैं तो मैं इसका part 2 मनाऊंगा तो वीडियो को like करके channel को जरू से subscribe करना मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक ही लिए peace